हेलो गाइस आज का मैं ब्लॉग शूट करने वाली हूँ। एक्चुअली वैसे कुछ स्पेशल नहीं है बट हाँ थोड़ा बहुत मान लीजिए है भी। आज मेरा डे बहुत ज़्यादा बिज़ी जाने वाला है। और आज मुझे जाना है एक जगह पे दुरकैया खाने। शायद आप लोग जानते हो, जो लोग जानते हैं वो कमेंट करिएगा कि दुरकैया क्या होती है। एक्चुअली जो आंटी हैं यहाँ पे रहती हैं, वो अपने मतलब हमारे इधर की ही हैं तो उन्होंने मुझसे बोला कि प्राची तुमको पता है, तुम आ जाना तो मतलब कर लेंगे। एक बार उन्होंने पहले भी किया है, जब घर बना था, अभी उनके बेटे की शादी हुई है तो वो फिर से दुरकैया कर रही हैं तो उनके यहाँ पे हमको जाना है। वैसे क्या ही बोलें तो वहाँ पे जाना है बट मेरा आज सुबह से दिमाग बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है, मेरे घर का सारा काम हो गया है, जिसको ऑफिस जाना था, स्कूल जाना था, सब चले गए हैं। बट अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरा दिमाग किस वजह से ख़राब है। और आज बहुत कुछ होने वाला है, प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और हम आपको दिखाएँगे कि एक्चुअल में दुरकैया होती क्या है। तो दुरकैया का हम पूरा प्रोसीजर आपको दिखाएँगे और ये कैसे करते हैं, कौन करता है, ये भी हम आपको बताएँगे वीडियो में। लास्ट तक आप बने रहिएगा, जिन लोगों को नहीं पता है, जिन लोगों को पता है वो तो जानते ही होंगे। मतलब जो रायबरेली, कानपुर, यूपी साइड के हैं उनको मोस्टली पता होगा, बट मेरी फ्रेंड इलाहाबाद के आगे की है, बनारस की, तो उसको नहीं पता था। तो अवसान माता भी बोलते हैं इसको, अवसान माता की पूजा भी बोलते हैं इसको। तो जिसको वही है ना, जिसको पता है वो प्लीज़ कमेंट करिएगा, और जिसको नहीं पता है वो अभी हम बताते हैं कि कैसे क्या होता है। मोस्टली ये चीज़ें, ये एक तरीके की जैसे सुहागिन स्त्रियों को खिलाया जाता है और सुहगले भी गांव में खिलाई जाती हैं। तो सुहगले जिनको नहीं पता होगा, सुहगले और दुरकैया हमारे यहाँ पे जैसे आपके बेटा हुआ है या कुछ भी नया काम है, जैसे आपने घर बनवाया है, बेटा हुआ है, या फिर बेटे का मुंडन हुआ है, छेदन हुआ है, शादी हुई है, तो उसके बाद करते हैं। या फिर ऐसे भी साल में लोग मान्यता मानते रहते हैं। हमारे इधर तो होती ही रहती है, मतलब थर्सडे के दिन ये होता है अवसान माता का पूजा। तो ये हर थर्सडे को किसी ना किसी, अगर अच्छे दिन चल रहे हैं, कोई मतलब होता है ना खलमास लगा है, खराब दिन चल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, तो फिर सबके यहाँ, किसी के यहाँ आज, किसी के यहाँ कल होता ही रहता है। लोग साल में एक बार तो करते ही करते रहते हैं। कोई कुछ मान लेता है कि मेरा बेटा पास हो जाएगा तो करेंगे, कोई बोल देता है कि बेटी की शादी फिक्स हो जाएगी तो करेंगे, फिर तय हो जाए, मतलब ऐसे ही होता है कि कुछ भी अच्छा हो गया, किसी को जॉब लग गई ठीक ठाक, किसी की सैलरी इंक्रीज हो गई, तो लोग करते हैं इसको। तो वही आज एक लोगों के यहाँ पे है, आंटी हैं पीछे रहती हैं, तो उनके यहाँ पे है, तो हमें जाना है वहाँ पे। उससे पहले हम आपको दिखाते हैं मेरा दिमाग किस लिए ख़राब है।
ऐसे ही मैंने दो कम्बल लिए थे, एक ये देखिए, दो कम्बल मैंने लिए थे, ये देखिए, सेम कम, कम्बल लिए थे। पिछले साल ठंडियों में मेरे यहाँ पे मम्मी आई थी मतलब मेरी सास आई थी तो उन्होंने बोला था कि ऐसे कम्बल अच्छे रहते हैं, ठंडी, हल्की ठंडी पड़े या छत पे जैसे लेटे हो तो कभी कभी ओस गिरने लगती, ठंड लगने लगती तो ओढ़ लो। तो मैंने बाहर बेचने आया था तो मैंने उनके लिए दो कम्बल लिए थे, मेरे पास कम्बल इनफ थे। मैंने उनके लिए दो लिए थे कि मैं गाँव जाऊँगी तो मैं उनको जाके दे दूँगी। अभी मैंने जल्दी ही लिए मतलब दो, एक दो हफ़्ते हुए हैं मैंने लिए थे। तो उसके बाद क्या हुआ, मैंने उनको बाहर के ही बेड में डाल दिया कि मतलब ज़्यादा सामान बाहर के बेड में हम डालते नहीं है, चूहों ने ना नीचे से उसमें होल कर दिया है। तो मैंने बाहर के बेड में डाल दिया क्योंकि मुझे जाना था शादी में तो हम सोचे थे हम लेके जाएँगे। बट हुआ क्या कि शादी में मेरे पास सामान एक ऐसे ही इतना ज़्यादा हो गया, शादी का वैसे भी स्वेटर, बच्चों के स्वेटर सब इतना ज़्यादा सामान हो गया और फिर हमें अगले महीने फिर से जाने ही जाने वाले थे तो हम गाड़ी से जाने वाले थे। तब हमने सोचा कि चलो हम जब गाड़ी से जाएँगे तब लेकर जाएँगे, अभी कैसे जाएँगे और फिर मुझे गाँव जाना नहीं था, मैं जहाँ पे शादी में जाने वाली थी वहीं से फिर वापस आने वाली थी। तो इस चक्कर में मैंने बाहर ही बेड में पड़े रहने और मुश्किल से दो, एक हफ़्ता या फिर पंद्रह दिन पंद्रह दिन से तो ज़्यादा नहीं हुआ होगा। और इनकी देखो काट काट के चूहों ने ऐसी हालत कर दी। अब मेरी समझ में नहीं आ रहा है, वो कम्बल मतलब मैंने ये सोचा था कि नए कम्बल हैं, बिल्कुल नए तो कोई आता जाता है ना तो हल्का फुल्का जैसे हल्की ठंडी पड़ रही है तो बिछाने के लिए दे दो सॉरी ओढ़ने के लिए दे दो। अब ये ऐसे कट गए हैं जगह जगह से ऐसा चूहों ने इनको सत्यानाश किया, बर्बाद किया। अब बताओ ये किसी को ओढ़ने देने लायक हैं? और इनको चलो एक मिनट के लिए मान लो घर में ओढ़ना है तो आप सिलकर ओढ़ सकते हो, बट नए का यूज़ के लायक तो बिल्कुल नहीं बचे। अब मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। अगर मैं आप घर में दूँगी तो मम्मी तो खैर मेरी बहुत अच्छी है, उनको तो कोई मत, वही नहीं है, उनको तो ये चाहे जो भी दे दो, हम कुछ भी दे देते हैं ना, मेरी मम्मी बहुत खुशी मन से एकदम ले लेती हैं। लेकिन एक जो फील होता है ना कि चलो हम नया सामान लेके गए हैं तो नए की तरह यूज़ किया जाएगा, वो फील नहीं बचा बिल्कुल। ऐसा गुस्सा आ रहा है मुझे कल रात में मैंने कम्बल और रजाई जो मतलब घर में यूज़ किए जा रहे थे वो मैंने रख दिया, अंदर बेड पे मैंने रख दिया। अब कल रात में ठंडी थोड़ी थोड़ी सी पता नहीं ठंडी ज़्यादा लग रही थी, हल्का हल्का फीवर सा हो रहा था, तो कम्बल से मुझे लग रहा था कि थोड़ा रख लें, हो सकता है रात में ज़्यादा ठंड लगने लगे। तो मैंने सोचा चलो नया कम्बल है यही निकाल लेते हैं और एक दिन में क्या ही गंदा हो जाएगा, रख देंगे। भैया जब निकाला मेरा तो रात में ही दिमाग ख़राब हो गया।
अब आप यकीन नहीं मानोगे, मैंने सात सात आठ आठ सौ रुपए की शॉल और महँगे महँगे से स्वेटर लिए हैं, वो भी मैंने इसी में डाले हैं। तो अब मैं वो जा रही हूँ देखने के लिए कि उनकी क्या हालत हुई होगी। रात में मैंने, मेरा बिल्कुल मन नहीं किया उनको देखने का कि अगर हम देख लेंगे मेरा दिमाग ख़राब हो जाएगा ना तो फिर मुझे नींद नहीं आएगी। इस वजह से मैंने रात में नहीं देखा। अब मैं जा रही हूँ उनको देखने और उसके बाद फिर मुझे घर का काम निपटा के मुझे वहाँ पे पूजा में भी जाना है। मेरी ऐसी हालत ख़राब हुई है आज की पूछो मत। चलिए देखते हैं, आपको भी दिखाते हैं।
अब हम स्वेटर साल वापस आकर देखेंगे। आंटी का फ़ोन आ गया है कि जल्दी आओ, सब लोग तुम्हारा ही वेट कर रहे हैं तो अभी मुझे फटाक से वहाँ पर जाना है। मैंने नहा लिया है, मैं बस बस सिंपल सा मेकअप ऐसे ही कर लूँगी। नहा कर मैंने बाल झाड़ लिए हैं। अब मैं हल्की सी बस क्रीम बिंदी लिपस्टिक ही लगाऊँगी और मुझे कुछ नहीं लगाना है। तो जल्दी से मैं तैयार हो जाती हूँ और उसके बाद फिर मुझे जाना है पूजा में। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताइएगा ज़रूर कौन कौन जाता, जानता है दुर्कैया के बारे में। तो मैंने नॉर्मली जो मैं क्रीम घर पर यूज़ करती हूँ वीको की तो वो मैंने क्रीम ले ली है और उसके बाद सोच रहे हैं थोड़ा सा हल्का सा फाउंडेशन लगा लें, क्योंकि क्रीम से ना कभी कभी सा जैसे पसीना वगैरह आता है तो फिर वो हो जाता है तो मैं सोच रही हूँ हल्का सा फाउंडेशन लगा लूँ। ये मार्स का फाउंडेशन है, बहुत अच्छी इसकी कवरेज है तो ये बहुत जल्दी स्मच प्रूफ है, स्मच हो जाता है और ईज़िली आपकी स्किन में बिल्कुल मेल्ट होके अच्छे से मिल जाता है तो मैंने सोचा चलो मैं ये लगा लेती हूँ। और उसके बाद मैं अलग से शीशा ले लूँगी क्योंकि उस मोबाइल में मुझे इतना समझ में नहीं आ रहा था, सामने मैंने मोबाइल रखा हुआ था तो मैं मोबाइल में ही देखकर मेकअप कर रही थी। अब मैं लगा लूँगी थोड़ा सा फाउंडेशन क्योंकि आप जब फेस पाउडर लगाते हो ना सॉरी फाउंडेशन लगाते हो ना तो आपके जो पोल होते हैं वो थोड़े से ऑन हो जाते हैं तो उनको हील करने के लिए आप थोड़ा सा बस हल्का सा फेस पाउडर लगा लिया मैंने। अब मैं लगा लूँगी काजल। काजल मेन पार्ट होता है, नहीं तो आँखें ऐसी रोई रोई सी लगती हैं क्योंकि मेरी नींद तो कभी पूरी होती ही नहीं है। मैं हल्का सा, बिल्कुल हल्का हल्का सा काजल लगा लूँगी और बस मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया। बस लिपस्टिक लगानी है तो लिपस्टिक एज़ ऑलवेज़ मुझे रेड कलर की ही लगानी है। लिपस्टिक लगा ली मैंने, अब मैं बस कान में कुछ डालकर और दुपट्टा लेकर निकल लूँगी। बहुत लेट हो गया है मुझे। और ये हम आ गए हैं, यहाँ पर पूजा भी हो गई है, शुरू हो गई है पूजा। यहाँ पे मतलब मुरमुरे जो लैया होती है, लैया, चना, गुड़, उनको सात सोहगलों के कोछों में डालकर ढाई किलो का मतलब रहता है, ढाई किलो में सारा सामान लेना होता है। लोग एक्स्ट्रा भी कर देते हैं क्योंकि पेड़ा, लैया, गुड़, चना ढाई किलो होना चाहिए, बाकी पेड़ा वगैरह लोग एक्स्ट्रा कर देते हैं। और फिर उसको खाना होता है, उसकी कथा सुनाई जाती है और उसकी आरती, पूजा वगैरह होती है। तो आंटी की भी बिल्कुल नई नई प्यारी सी बहू आई हुई है। तो ये देखिए प्यारी सी बहू है तो इसी बहू की उपलक्ष्य में पूजा की जा रही है। हम सब लोग यहाँ वीडियो बना रहे थे, फ़ोटो खींच रहे थे और पूजा मतलब हो रही थी। होता एक्चुअली ये ऐसे है कि इसको कोई भी कर सकता है। नॉर्मली आपको जब आपके घर में कोई अच्छा काम हुआ हो तो उसमें आपको सात औरतों को बुलाना है।
अगर आप डबल कर रहे हो तो चौदह औरतों को बुलाना है। एक पाटा रखना है, पाटा में देवी जी बनानी है और देवी जी बनाने के बाद आपको उस पर कलश रखना है और ढाई किलो में चना, लैया और गुड़ मंगाना है। अगर सिंगल मतलब सात लोगों का है तो ढाई किलो, अगर डबल है तो पाँच किलो ये सामान आपको मंगाना है और उसके बाद फिर माता रानी की चूड़ी, बिंदी, सिंदूर सब चढ़ाकर पूजा करनी है और पूजा करने के बाद सात जो औरतें आती हैं उनको मतलब वो जो ढाई किलो सामान होता है उस वो इक्वल क्वांटिटी में बांटा जाता है। और अगर आप पेड़ा वगैरह रख रहे हो तो आप उसमें पेड़े भी रख सकते हो। तो आंटी ने पेड़े भी मंगाए थे। ये रखने के बाद, करने के बाद वो औरतें जो होती हैं, सब लोग पूजा करते हैं मिलकर, कहानी कही जाती है, अवसान माता की कहानी कही जाती है और उसके बाद फिर सब लोग मिलकर सुहाग लेते हैं, आरती करते हैं, गाना वगैरह गाते हैं।
नहीं उठ सकते हैं लेकिन अभी रुको। हमको नहीं गाओ। आप गाओ आप गाते हो ना अच्छा अच्छा सा गाते
तो किसी भी शुभ कार्य के बाद हमारे यहाँ पे ये पूजा होना कंपलसरी माना जाता है।
यहाँ कूड़ा बहुत सारा भरा रखा है कूड़ा कौन देगा अब कूड़ा। कूड़ा। हाँ ये थर्सडे के दिन ज़रूर आएगी सोचो थर्सडे।
महल बना देना जयकारा होवे गली गली
गली में आए सा महल। अभी हम पूजा से आ गए हैं। पूजा ख़त्म हो गई है हम आ गए हैं वहाँ से। और अब अभी कोई और मेरे घर पे आने वाला है। अभी वीडियो के एंड तक अगर आप बने रहेंगे तो देखेंगे आज मैंने पता नहीं क्या क्या काम किए हैं। तो कोई और आने वाला है, वो अभी आएगा तो उससे भी काम करवाना है बहुत सारा। और उसके बाद फिर मेरा घर का काम होगा। अभी मैं जो फ़िलहाल घर का काम है, जो छूट गया था, मुझे वहाँ जाना था तो मैं जल्दी जल्दी में नहीं कर पाई थी, वो मैं निपटा लेती हूँ। फिर उसके बाद का आगे का काम जो होगा वो मैं आपको बताती रहूँगी। और आप देखिएगा कि आज का पूरा दिन का व्लॉग मेरा कितना, लोग पता नहीं कैसे लोग बोल देते हैं हाँ just house wife just house wife की ज़िंदगी जो होती है ना, वो कितनी अनजस्टिस भरी होती है। हाँ अनजस्टिस देखिए वहाँ पे बिंदी मिलती है लगाने के लिए तो बिंदी और सिंदूर हमारे यहाँ पूजा में पीला सिंदूर ही चढ़ता है। तो पीला सिंदूर और ये बिंदी वहाँ पूजा में पूजा में जो चढ़ती है बिंदी वो लगाई जाती है। चूड़ी मिलती है वहाँ पे तो ये जो आगे मैंने चूड़ी डाली है, ये चूड़ी मिलती है वहाँ पे पहनने के लिए। चूड़ी, ये सब वहाँ पे हुआ। और उसके बाद अभी मुझे थोड़े से घर के काम करने हैं, फिर मुझे बनाना है अपने लिए खाना। ये देखो मेरे बाल पक रहे हैं। अच्छा जिसको बाल पकने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है ना मतलब बहुत इंस्टेंटली बाल पक रहे हैं, वो वो मेरा जो मैं अभी दो दिन बाद वीडियो डालूँगी एक कि बालों को नेचुरली ब्लैक कैसे कर सकते हैं, घर के इंग्रेडिएंट से कैसे ब्लैक कर सकते हैं, उसका मैं वीडियो डालूँगी तो आप वो वीडियो मेरा देखिएगा। मैं आज कौन सा दिन है? आज शुक्रवार है ना?
मैं वो वीडियो सैटरडे को डालूँगी, क्योंकि संडे को मुझे बाल धुलना रहेगा, वो बाल धुलने से एक दिन पहले डालते हैं तो मैं वो वीडियो सैटरडे को डालूँगी, या फिर कल फ्राइडे है तो कल भी मैं बाल धुल सकती हूँ तो मैं हो सकता है आज शाम तक डाल दूँ। अगर मैं आज शाम का ब्लॉग मतलब मेरा नहीं आज शाम तक को तो मैं ये वाला ब्लॉग डालूँगी, फिर मैं सैटरडे को वो वाला ब्लॉग डालूँगी जिससे नेचुरली आप बालों को काला कर सकते हैं। तो आप मेरा सैटरडे का ब्लॉग ज़रूर देखिएगा और डेफिनेटली आप यकीन मानिए उससे आपको इफ़ेक्ट ज़रूर पहुंचेगा। मतलब जो आपके बाल काले हो, सॉरी वाइट हो रहे हैं ना, वो आपके बालों को नेचुरली ब्लैक करने में हेल्प करेगा और आपको बाल, आपके बालों में ना नरिशमेंट भी मिलेगा उसकी वजह से। तो वो ब्लॉग आप मेरा देखिएगा। चलिए फ़िलहाल आज का देख लेते हैं, अभी मुझे क्या क्या काम करना है, जो काम करने हैं वो मैं काम कर लेती हूँ और फिर आगे का देखते हैं।
ये देखिए, इन भैया, ये भैया आए हुए थे। मैंने एक्चुअली आज वाईफाई लगवाया है, ये काफ़ी देर पहले आए थे भैया, मुझे वीडियो शूट करना याद ही नहीं था। और ये भैया आए थे तो मुझे भी आज मैंने वाईफाई लगवा लिया था क्योंकि मुझे नेट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, वीडियो डालने में भी बहुत दिक्कत हो रही थी। तो मैंने भैया को इनको बुलाया तो ये अपना वाईफाई वाईफाई का सब काम कर चुके थे। तो मैंने इनसे बोला, भैया प्लीज़ आप मेरा ना ऊपर का लॉक चेंज कर दो, लॉक जो पड़ा हुआ है वो बड़ा दिक्कत क्रिएट कर रहा था, तो अब मैं इनसे लॉक चेंज करवा रही हूँ। और जिस तरह से लॉक चेंज किया गया ना, कोई और होता तो मना कर देता, बट ये भैया बहुत अच्छे थे, इन्होंने उसको खोद खाद के बड़ा सा ताला था उसको घुसा के सेट कर दिया। तो ये था मेरा आज का पूरा ब्लॉग। आ गए हैं मेरे बच्चे स्कूल से, अब मैं उनको दूंगी खाना। अब तक के लिए फ़िलहाल बाय बाय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। बाय।